साथियों, आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है seven eleven study YouTube channel पर। जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे इस चैनल पर आपको पुराने प्रश्न पत्र हल करवाए जाते हैं। इसी कड़ी में आज एक और नया पेपर लेकर हम आपके सामने प्रस्तुत हुए हैं, जो कि इस पेपर का जो सॉल्यूशन हम आपसे साझा करने वाले हैं। तो कौन सा पेपर था? तो ये आर्थिक अन्वेषक का पेपर था, ठीक है, जो RSSB बोर्ड द्वारा लिया गया था। तो ज़्यादा टाइम व्यर्थ ना करते हुए सीधे ही अपने क्वेश्चन की ओर बढ़ चलते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने आने वाला। आप कोई सी भी एग्ज़ाम की तैयारी करो जिसमें राजस्थान जीके पूछा जाता है तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। राजस्थान जीके के बेहतरीन तथ्य जो कि आपको उपलब्ध करवाए जाते हैं, ठीक है। और जैसे आपका एलडीसी एग्ज़ाम हुआ या पटवार एग्ज़ाम हुआ, वीडियो एग्ज़ाम हुआ, जूनियर अकाउंटेंट का एग्ज़ाम हुआ, आरएस प्री वाला एग्ज़ाम हो गया, इसके अलावा छात्रावास अधीक्षक का पेपर हो गया, लाइब्रेरियन ग्रेड थर्ड का पेपर हो गया, पुलिस कांस्टेबल का पेपर हो गया, तो आप सभी साथी हमसे जुड़ सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित नहीं है? तो विजय स्तंभ ये चित्तौड़गढ़ में आपका, कीर्ति स्तंभ चित्तौड़गढ़ में, कुंभा महल भी चित्तौड़गढ़ में, मोती महल जो है आपका चित्तौड़गढ़ में नहीं है। तो ये कहाँ स्थित है? तो ये मेहरानगढ़ में स्थित है भाई। कहाँ स्थित है? मेहरानगढ़ में स्थित है, मेहरानगढ़ जोधपुर में। कहाँ स्थित है? मेहरानगढ़ जोधपुर में, ठीक है। इसके अलावा भी शीश महल, चोखेलाव महल, ये जो कि मेहरानगढ़ में स्थित है। मेहरानगढ़ का निर्माण राव जोधा द्वारा करवाया गया था। कब करवाया गया? चौदह सौ उनसठ में करवाया गया था, ठीक है। कौन सी पहाड़ी पे बना? तो चिड़ियाटुक और पंचेतिया पहाड़ी पे बना हुआ है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है? अजमेर नगर की स्थापना के पहले अजमेर के चौहानों की राजधानी कौन सी थी? तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सांभर थी। कौन सी थी? अजमेर नगर के पहले जो राजधानी थी ना वो सांभर थी। कौन सी थी भाई? सांभर थी। तो सांभर झील के बारे में अपन कुछ बात कर ही लेते हैं। सांभर झील का जो निर्माण होता है पांच नदियों से होता है। सांभर झील में जो नदियाँ पानी उड़ेलती है, कितनी नदियाँ पानी उड़ेलती है? तो पांच नदियाँ होती हैं, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ, खारी, खंडेला, रूपनगढ़, मेंथा और मेंढा, जिसमें सर्वाधिक जो गाद लाती है ना वो मेंढा नदी लाती है। कौन सी नदी लाती है? मेंढा नदी लाती है। और पूरे देश का लगभग 8.7% नमक उत्पादन होता है सांभर झील से। ये भी आपको याद रखना। राजस्थान की सबसे बड़ी झील सांभर झील है। कौन सी झील है? राजस्थान की सबसे बड़ी झील सांभर झील है। और खारे पानी की भी सबसे बड़ी झील सांभर झील है। लगभग 32 किलोमीटर इसकी लंबाई है और 12 से 15 किलोमीटर इसकी चौड़ाई है। और इस कितने एरिया में फैली हुई है? तो 5107 किलोमीटर एरिया में फैली हुई है। ये भी आपको याद रखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य मैंने आपको बताया जो कि आप याद रख सकते हो। और इसका निर्माण किसने करवाया था? बिजोलिया शिलालेख के अनुसार मैं बात कर लूँ, बिजोलिया शिलालेख जो कि 1170 ईस्वी का, इसके अनुसार मैं बात कर लूँ तो पाँच सौ इक्यावन ईस्वी में वासुदेव चौहान ने इसका निर्माण करवाया था सांभर झील का।
अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा त्योहार श्रावण के महीने में नहीं आता है? तो देखते हैं कौन सा नहीं आता। नाग पंचमी, ये तो बिल्कुल श्रावण शुक्ल पंचमी को आता है, ठीक है। तीज की बात कर लूँ तो तीज जो कि श्रावण शुक्ल तृतीया को आती है। रक्षाबंधन की बात कर लूँ तो मैं श्रावण, श्रावण पूर्णिमा को आती है, ठीक है। इसके अलावा जन्माष्टमी की बात कर लूँ तो जन्माष्टमी जो आती है भाद्रपद कृष्ण अष्टमी की आती है, यानी जन्माष्टमी तो भाद्रपद में आती है, तो यानी श्रावण मास में जो नहीं आता, तो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा जन्माष्टमी। कौन से माह में आती है? भाद्रपद माह में आती है। जन्माष्टमी कब मनाई जाती है? तो भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को मनाई जाती है। इसी दिन नरहड़ के पीर जो कि झुंझुनू में उनका मेला भी लगता है। ये तथ्य भी आपको याद रखना है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है गाइस? तो अगला क्वेश्चन आपके सामने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर के महाराजा कौन थे? तो देखते इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा। इसका जो सही उत्तर हो जाएगा आपका, देखते कौन सा वाला आपका राइट आंसर होने वाला है। तो बिल्कुल अपन चेक कर लेते हैं अच्छे से। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जोधपुर के महाराजा कौन थे? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा जसवंत सिंह, महाराजा जसवंत सिंह, महाराजा अभय सिंह, महाराजा तख्त सिंह, महाराजा अनूप सिंह। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा इसके अंदर ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा कि कौन थे? महाराजा तख्त सिंह थे। इसके अलावा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो भी शासक थे जिस जिस रियासत के, उनके अपन चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले अपन चर्चा करते हैं कोटा के। तो कोटा के जो थे ना, कोटा के जो शासक थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय वो राम सिंह थे, ठीक है। भरतपुर की मैं बात कर लूँ तो जसवंत सिंह थे भाई। भरतपुर के कौन थे? जसवंत सिंह थे। और उदयपुर की मैं बात कर लूँ तो स्वरूप सिंह थे, जबकि जयपुर की मैं बात कर लूँ तो राम सिंह सेकंड थे। कौन थे भाई? राम सिंह सेकंड। इसके अलावा सिरोही की मैं बात कर लूँ तो शिव सिंह थे। सिरोही के कौन थे भाई? शिव सिंह। धौलपुर रियासत की बात कर लूँ तो भगवंत सिंह थे। बीकानेर रियासत की अगर मैं बात करता हूँ तो सरदार सिंह थे। करौली की मैं बात करता हूँ तो मदन पाल आपको याद ही होगा, ठीक है, जिन्होंने अंग्रेजों का साथ दिया था। टोंक की मैं बात कर लूँ तो वजीरुद्दौला थे। और बूंदी रियासत की बात कर लेता हूँ राम सिंह थे। कौन थे भाई? राम सिंह। अलवर रियासत की मैं बात करता हूँ तो विनय सिंह थे। जैसलमेर रियासत की मैं बात करता हूँ रणजीत सिंह थे। कौन थे भाई? रणजीत सिंह। झालावाड़ रियासत के पृथ्वी सिंह थे। प्रतापगढ़ के दलपत सिंह थे। बांसवाड़ा रियासत के लक्ष्मण सिंह थे। और डूंगरपुर के जो थे वो उदय सिंह थे। कौन थे भाई? उदय सिंह। तो ये तथ्य भी आपको याद रखने हैं जो कि मैंने सारे आपको बता दिया। इंपॉर्टेंट जो भी एग्जाम में बनने वाला था, सारी रियासतों के जो शासक अगर आपसे पूछ लिए जाते हैं तो बिल्कुल आपका ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। अगले क्वेश्चन की अगर मैं बात कर लेता हूँ, अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है, राजस्थान के किस ऐतिहासिक स्मारक को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा कौन सा हो जाएगा? तारागढ़ का किला, जंतर मंतर वेदशाला, आमेर की हवेली और हवा महल। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, जंतर मंतर। कब शामिल किया सर ये भी बता दीजिए, तो 2010 के अंदर शामिल किया गया। जंतर मंतर को कब शामिल किया गया? 2010 में, ठीक है।
इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो राजस्थान में जो विश्व धरोहर स्थल कौन कौन से है जो कि यूनेस्को की सूची में शामिल है, तो एक केवलादेव, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जिनको उन्नीस सौ पचासी में शामिल किया गया था। इसके अलावा दो हज़ार तेरह में छः किले, छः किले जो कि शामिल किए गए थे, कौन कौन से? छोटी सी ट्रिक है, आप याद रखनी है आपको, मैं आपसे शेयर कर लेता हूँ। गाजर, चीकू, आम, क्या याद रखनी है? गाजर, चीकू और आम, ठीक है, गाजर, चीकू और आम। गा से गागरोन, जैसे जैसलमेर, रे से रणथंभौर, ची से चित्तौड़गढ़, कु से कुंभलगढ़, आम से आमेर हो जाएगा। तो ये छह जो किले दो हज़ार तेरह के अंदर विशेष विश्व धरोहर स्थल यानी यूनेस्को की सूची में शामिल किए गए थे। इसके अलावा मैं बात कर लूँ छः जुलाई दो हज़ार उन्नीस की, तो जयपुर के प्रकटों को भी शामिल किए गए थे, जयपुर के प्रकटों को भी शामिल किए थे। तो कितनी हो गई देखो, छः तो आपके किले हो गए, एक जयपुर का परकोटा सात, एक जंतर मंतर आठ और एक केवलादेव नौ। कुल नौ स्थल ऐसे हैं जो कि यूनेस्को की सूची में शामिल है, जिसमें से छः किले हैं। ये आपको याद रखना है जो कि इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बार बार बनता है, मैंने आपको बता दिया। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है? लांगुरिया राजस्थान के किस मेले से संबंधित है, ये आपको बताना है। यानी लांगुरिया जो कि राजस्थान के किस मेले से संबंधित है, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, केला देवी का मेला। ठीक है, तो केला देवी के मेले के बारे में कुछ बात कर लेते हैं अपन। सबसे पहले भी केला देवी का जो मंदिर है कहाँ स्थित है, तो करौली में स्थित है, ये आपको याद रखना। ठीक है, कहाँ स्थित है? करौली में स्थित है। कौन सी नदी के किनारे स्थित है? तो कालीसील नदी के किनारे स्थित है। कौन सी नदी के किनारे स्थित है? कालीसील नदी। कौन से पर्वत पर है? तो त्रिकुट पर्वत पर, ये भी आपको याद रखना। कौन से पर्वत है? त्रिकुट पर्वत पर स्थित है। इनका जो मेला लगता है ये इंपॉर्टेंट है, चैत्र शुक्ल अष्टमी को लगता है भाई। ठीक, केला देवी के जो मेला लगता है कब लगता है? चैत्र शुक्ल अष्टमी को लगता है, चैत्र शुक्ल अष्टमी को लगता है, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य। केला देवी के जस्ट मंदिर के सामने अपन बात कर ले तो बोहरा की छतरी, बोहरा की छतरी बनी हुई है। ये भी एग्जाम में सवाल पूछा गया था एक बार, कौन से मंदिर के सामने बोहरा की छतरी है? तो केला देवी के मंदिर के सामने बोहरा की छतरी है और इन्हें अंजनी माता के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जो तथ्य थे। ये और ये जो करौली का जो यदुवंश था ना, यादव वंश, उसकी जादौन शाखा की कुल देवी मानी जाती है के, केला देवी को। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन क्या? अगला क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान का कौन सा जिला फड़ चित्रांकन के लिए प्रसिद्ध है? तो आपका इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फड़ चित्रांकन के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो फड़ चित्रांकन के लिए जो प्रसिद्ध है वो भीलवाड़ा प्रसिद्ध है। भीलवाड़ा का जो शाहपुरा है, भीलवाड़ा के शाहपुरा में फड़ चित्रांकन बहुत फेमस है, तो आइए आपको याद रखना है। ठीक है, जयपुर की आपकी ब्लू पोट्री प्रसिद्ध है, प्रतापगढ़ की आपकी थेवा कला प्रसिद्ध है, कोटा की आपकी कोटा डोरिया जो साड़ी है वो आपकी प्रसिद्ध है। तो ये तथ्य भी आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन क्या है?
तो अगला क्वेश्चन आपके सामने कि देलवाड़ा मंदिरों के समूह में डैश मंदिर है। <coughs> तो कितने मंदिर है ये आपको बताना है, कितने मंदिर स्थित है देलवाड़ा के समूह में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा चार, चार हो जाएंगे, पाँच हो जाएंगे, छः हो जाएंगे, सात हो जाएंगे। तो इसका जो राइट आंसर होगा बिल्कुल मैं बात कर लेता हूँ तो पांच मंदिरों का समूह बना हुआ, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सर कौन कौन से मंदिर बने उनके बारे में भी बता दीजिए। तो मैं आपको बता देता हूँ, एक तो आपका बना हुआ विमल शाह का मंदिर, एक बना हुआ लुणवसई का मंदिर, एक आपका खारा तारा जो पार्श्वनाथ जी का मंदिर बना, एक महावीर स्वामी का मंदिर है, एक पीत लहर भामाशाह का मंदिर बना हुआ है। तो ये तथ्य आपको याद रखना है। इसमें से इंपॉर्टेंट जो है कि विमल शाह के जो मंदिर का निर्माण किसने करवाया था, तो किसने करवाया था? विमल शाह ने करवाया था, जिनके जो शिल्पकार थे वो कीर्तिधर थे, ठीक है। ये आपको याद रखना, ये भगवान ऋषभदेव को समर्पित है। कौन सा मंदिर? विमल शाह वाला। जबकि लूणवसई मंदिर जो है ना वो किसको समर्पित है? तो भगवान नेमिनाथ को, जो कि बाईसवें तीर्थंकर थे जैन धर्म के, उनको नेमिनाथ जी को समर्पित है। इसके अलावा मैं बात कर लेता हूँ तो एक खारा तारा पार्श्वनाथ जी का मंदिर बना जिसका निर्माण मंडलीक ने करवाया था, ये चौमुखा मंदिर है, ठीक है, जिसका निर्माण सिलावटों के द्वारा किया गया, इसीलिए इसे सिलावटों का मंदिर भी कहा जाता है। एक पीतलहर भामाशाह का मंदिर है जो कि आदिनाथ को समर्पित है। 108 मण की पीतल की प्रतिमा के कारण इस मंदिर को पीतलहर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पीतलहर कहा जाता है। इसके अलावा सिरोही के अन्य मंदिर की बात कर लूँ तो एक कुंवारी कन्या का मंदिर जिसे रसिया बालम मंदिर के नाम से जाना जाता है, ये भी आपका सिरोही में पड़ता है। ऋषिकेश मंदिर ये भी आपका सिरोही में पड़ता है। भूरिया बाबा का मंदिर जो कि सुकड़ी नदी के किनारे है, ये भी आपका सिरोही में पड़ता है। सारणेश्वर महादेव का मंदिर ये भी आपका सिरोही में पड़ता है। बाजना गणेश ये भी आपका सिरोही में पड़ता है। झरने की आवाज़ के कारण इसको बाजना गणेश कहा जाता है। एक झरना पास में स्थित उसकी आवाज़ आती है, इसलिए इसे बाजना गणेश के नाम से जाना जाता है। मार्कंडेश्वर मंदिर जो कि ये भी सिरोही में पड़ता है। मीरपुर के जैन मंदिर ये भी आपके सिरोही के अंदर स्थित है। तो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन आपके सामने बिल्कुल ही आ गया। जयपुर नगर की स्थापना के समय वहां के प्रमुख वास्तुकार और नगर नियोजक कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा विद्याधर भट्टाचार्य थे। कौन थे भाई? विद्याधर भट्टाचार्य। जयपुर शहर का जो निर्माण हुआ था सत्रह सौ सत्ताईस में हुआ था। कब हुआ था भाई? सत्रह सौ सत्ताईस में। किसने करवाया था? सवाई जयसिंह द्वितीय ने करवाया था। किसने करवाया था? सवाई जयसिंह द्वितीय ने करवाया था जिसे। और ये जो विद्याधर भट्टाचार्य थे ये बंगाल के बंगाली वास्तुकार थे। भाई कौन थे? बंगाली वास्तुकार थे। ये इंपॉर्टेंट तथ्य भी आपको याद रखने हैं। और अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? गणेश्वर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? गणेश्वर जो सभ्यता है राजस्थान के कौन से जिले में स्थित है? चूरू, हनुमानगढ़, सीकर, झुंझुनू। तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सीकर में स्थित है। कहाँ स्थित है भाई? सीकर में स्थित है। नीम का थाना तहसील सीकर में स्थित है। कौन सी नदी के किनारे स्थित है? तो कांतली नदी के किनारे स्थित है। तो ये अट्ठाईस सौ ईसा पूर्व की सभ्यता है, ठीक है, आपको याद रखना इसका का, जो काल है। और ये ताम्रपाषाण कालीन है, ताम्रपाषाण युगीन की जो जितनी भी सभ्यता है उन सभ्यताओं की जननी कहलाती है। इसका उत्खनन किसने किया था? आर सी अग्रवाल ने किया था। किसने किया था? आर सी अग्रवाल ने उन्नीस सौ सतहत्तर के अंदर, ये भी आपको याद रखना। इसके अलावा यह क्या क्या मिला था? एक तो मछली पकड़ने का कांटा मिला था, एक तांबे की कुल्हाड़ी मिली थी, तीर मिले थे, बर्तन मिले, सुइया मिले, आभूषण आदि यहाँ पर मिले थे।
नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, निम्नलिखित में से किसे राजस्थान के कबीर के नाम से जाना जाता था? राजस्थान का जो कबीर है वो दादू दयाल है, ठीक है। इनका जन्म पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी में हुआ था, ठीक है, अहमदाबाद में हुआ था। और दादू दयाल के कुल एक सौ बावन शिष्य थे, जिसमें से बावन प्रमुख शिष्य थे, जिन्हें बावन स्तंभ के नाम से जाना जाता है। इनके प्रमुख ग्रंथ की मैं बात कर लूँ तो कायावैली, दादू रे दोहा, दादू रे वाणी इनका प्रमुख ग्रंथ है। ये ग्रंथ इनके जो कि एग्जाम में पूछे हुए हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और इनकी जो शाखा है, कितनी शाखाएं? पांच शाखाएं राजस्थान में थी, ठीक है। वो शाखाएं कौन कौन सी थी? एक तो खालसा थी, एक विरक्त थी, एक निहग थी, और इसके अलावा एक उत्तरादे थी, और एक और कौन सी थी? कितनी शाखाएं होगी मैंने वापस से बता देता हूँ, मैं सारी शाखाएं एक बार क्लियर कर देता हूँ मैं सारा कौन कौन सी शाखाएं थी, ठीक है। दादू दयाल के बारे में एक बार पूरा देख ही लेते हैं अपन, है ना। तो मैंने बताया था कि कुल इसकी छः शाखाएं थी और राजस्थान के अंदर जो शाखाएं थी ना वो पांच शाखाएं थी। सबसे पहली शाखा की मैं बात कर लूँ तो पहली शाखा कौन सी थी? पहली जो शाखाएं थी इनकी खालसा शाखा थी, जिसके प्रवर्तक कौन थे? गरीबदास जी। दूसरी जो शाखा थी वो विरक्त थी। तीसरी शाखा की मैं बात कर लूँ तो उत्तरादे थी, और पांचवी शाखा की मैं बात कर लूँ तो खाकी और एक निहंग। ये टोटल छः शाखे थे। नागा शाखा के जो प्रवर्तक है वो सुंदरदास जी हैं। कौन है भाई? सुंदरदास जी हैं। और इनके बारे में और बात कर लूँ, दादू दयाल जी के जो प्रमुख शिष्य हैं उनकी बात कर लूँ तो बखना जी, रज्जब जी, सुंदरदास जी, जगन्नाथ जी, माधोदास जी, ये सवाल भी एग्जाम में पूछा हुआ है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इनके गुरु की मैं बात कर लूँ तो वृद्ध वृद्धानंद जी और बुड्ढन जी इनके जो कि गुरु थे, ठीक है। और इनके जो प्रमुख स्थल है जो कि दादू दयाल संप्रदाय से संबंधित है, एक तो अपना कल्याणपुरा हो गया, एक सांभर हो गया, एक नरेना हो गया, ठीक है, ये प्रमुख इनके स्थल थे। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो दादू दयाल जी को दूसरा शंकराचार्य भी कहा जाता है। दादू दयाल जी को दूसरा शंकराचार्य के नाम से भी जाना जाता है। दादू दयाल के जो सत्संग स्थल होते हैं उनके जो अलग दरीबा के नाम से जाना जाता है, उन स्थलों को किस नाम से जाना जाता है? अलग दरीबा के नाम से जाना जाता है। तो ये दादू दयाल जी की जो भी जानकारी थी मैंने आपको सारी बता दी है। इसके अलावा एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पंद्रह सौ पचासी में दादू दयाल जी की जो मुलाकात हुई थी वो मुगल बादशाह अकबर से हुई थी। किससे हुई थी? मुगल बादशाह अकबर से हुई थी, ठीक है। ये भी आपको याद रखना, एग्जाम में पूछा हुआ सवाल है, पटवार एग्जाम में पूछा था। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। अकबर ने प्रताप को समझाने के लिए सर्वप्रथम किसे भेजा था? तो सर्वप्रथम किसे भेजा था, इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल एक छोटी सी ट्रिक बताता हूँ, देखो ये याद रखना, सारे आपको याद हो जाएगा। जम्मा बट्टो, जम्मा बट्टो, ठीक है। सबसे पहले जो गए थे वो कौन गया था? जलाल खान गया था। दूसरे नंबर पर कौन गया था? मान सिंह गया था। तीसरे तीसरे नंबर पर कौन गया था? भगवान दास गया था। चौथे नंबर पर जो गया था टोडरमल गया था। तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा।
राजस्थान के कौन से ताम्रपत्र में, राजस्थान के कौन से ताम्रपत्र में रानी कर्मावती के द्वारा जौहर के प्रमाण मिलते हैं? तो आहड़ ताम्रपत्र, खरोदा ताम्रपत्र, पूर्व ताम्रपत्र और चीकली ताम्रपत्र। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पूर्व ताम्रपत्र में मिलते हैं। कौन से में मिलते हैं? ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। पूर्व ताम्रपत्र के अंदर रानी कर्मावती के जौहर के प्रमाण मिलते हैं। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट अपने ताम्रपत्र है उनके बारे में भी अपन बात कर ही लेते हैं। कौन कौन से ताम्रपत्र, एक मैं बता देता हूँ, चीकली ताम्रपत्र। ये जो चीकली ताम्रपत्र है ना, ये चौदह सौ तिरासी ईस्वी का। इसमें किसानों से जो विभिन्न प्रकार की लाग बागें और कर वसूला जाता था उनके बारे में उल्लेख आपको मिलता है। इसके बाद बात कर लूँ मैं आहड़ ताम्रपत्र की, तो बारह सौ छः ईस्वी का। इसमें जो गुजरात के सोलंकी राजा भीमदेव द्वितीय थे ना, और, और उनके, उनसे लेकर जितने भी सोलंकी राजाएं हुए उन सब की वंशावली जो है इसके अंदर आहड़ ताम्रपत्र में आपको मिलती है। खरोदा ताम्रपत्र की बात कर लेते हैं तो खरोदा ताम्रपत्र चौदह सौ सैंतीस ईस्वी के इसमें महाराणा कुंभे के समय महाराणा कुंभा जो ने एकलिंगनाथ जी का जो मंदिर का निर्माण करवाया था, जो दान दिया था, जो प्रायश्चित किया था, उनके बारे में जानकारी मिलती है। और पूर्ण ताम्रपत्र मैंने आपको बता ही दिया ये कब का है, तो ये पंद्रह सौ पैंतीस ईस्वी का है। कब का है भाई? पंद्रह सौ पैंतीस ईस्वी का है। तो ये तथ्य है जो कि आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन आपके सामने, राज विनोद के, राज विनोद के रचयिता कौन है? नरोत्तम, सदाशिव भट्ट, श्यामल दास और किशोर दास। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फोर्टीन का बिल्कुल ऑप्शन नंबर आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा, सदाशिव भट्ट। कौन रचयिता है? राज विनोद के जो रचनाकार है वो सदाशिव भट्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? गोविंद गिरी के नेतृत्व में हुए भील आंदोलन को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा भगत, भगत आंदोलन के नाम से जाना जाता है। किस, किस, किस आन-, किसके नाम से जाना जाता है? भगत आंदोलन के नाम से जाना जाता है। जबकि एक ही आंदोलन का जो नेतृत्व वो किसने किया था? तो एक ही आंदोलन का जो नेतृत्व है गुरु गोविंद ने करा था। किसने? सॉरी, मोतीलाल तेजावत ने किया था। एक ही आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? मोतीलाल तेजावत ने। जबकि भगत आंदोलन का जो नेतृत्व किया था वो गोविंद गिरी ने किया था। ठीक है, और ये आंदोलन कब से कब चला, देखो आपको तिथि याद रखनी है, मैं आपको बता देता हूँ। इसका जो था वो उन्नीस सौ इक्कीस से स्टार्ट हुआ था ये, और उन्नीस सौ उनतीस तक चला था। ठीक है, दूसरा, गुरु गोविंद ने अठारह सौ तिरासी ईस्वी में एक सभा की स्थापना करी थी जिसे सम सभा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सम सभा कहा जाता है। इसका स्थापना करने का जो उद्देश्य था कि भीलों के अंदर सामाजिक और राजनीतिक जागृति पैदा करना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य था। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो उन्नीस सौ तेरह के अंदर जो मानगढ़ पहाड़ी पर सम सभा का अधिवेशन हो रहा था तो ब्रिटिश सेना ने मानगढ़ पहाड़ी के चारों ओर घेर लिया और भारी गोलियों की बौछार कर दी। तो उस समय जो कि पंद्रह सौ आदिवासी शहीद हो गए थे, पंद्रह सौ आदिवासी एकदम से शहीद हो गए थे। तो ये तथ्य भी आपको याद रखना है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है आपका? तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है, उन्नीस सौ अड़तीस में, 1938 में जयपुर राज्य प्रजामंडल के प्रथम वार्षिक अधिवेशन की अध्यक्षता में आयोजित हुआ था। यानी किसकी अध्यक्षता में आयोजित हुआ था? तो 16 का आपका जो सही आंसर हो जाएगा बिल्कुल हीरालाल शास्त्री, घनश्याम बिड़ला, जमनालाल बजाज और कपूरचंद पाटनी। कपूरचंद पाटनी। इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, कौन सा राइट आंसर हो जाएगा अभी? बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, जमनालाल बजाज। जयपुर प्रजामंडल की बात कर ले तो जयपुर प्रजामंडल का जो गठन हुआ था 1931 में हुआ था। कब हुआ था भाई? 1931 में हुआ था, ठीक है। किसने किया था? कपूरचंद पाटनी ने किया था। ये राजस्थान का प्रथम प्रजामंडल भी था। फिर 1936 की मैं बात कर लूँ तो इसका पुनर्गठन किया गया था और उस समय जो अध्यक्ष थे कौन थे? वे हीरालाल शास्त्री थे, ठीक है। और इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो सभापति जो कि उस समय चिरंजी लाल मिश्र थे, जो कि जयपुर के एडवोकेट थे प्रसिद्ध। और 1938 में जैसे मैंने आपको बताया पहला अधिवेशन की जो अध्यक्षता करी थी वो सेठ जमनालाल बजाज के द्वारा की गई थी, ठीक है। और 1940 के अंदर जो कि इसके प्रजामंडल के जो अध्यक्ष बन गए थे वो हीरालाल शास्त्री बन गए थे। और 1942 में मैं बात कर लूँ तो 1942 की इंपॉर्टेंट थी 1942, ठीक है। 1942 के अंदर भारत छोड़ो आंदोलन के समय जयपुर के जो प्रधानमंत्री थे वो मिर्जा इस्माइल ने और हीरालाल शास्त्री के मध्य एक एग्रीमेंट हुआ था, उसे जेंटलमैन एग्रीमेंट के नाम से जाना जाता है। इसमें क्या था भाई, जयपुर के प्रजामंडल के जो सदस्य थे उसने भारत छोड़ो आंदोलन में भाग नहीं लिया, परंतु सदस्य भाग लेना चाहते थे तो बाबा हरीशचंद्र के नेतृत्व में आज़ाद मोर्चे का गठन किया गया था, ठीक है, ये भी आपको याद रखना। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो 1944 में जानकीलाल बजाज ने जयपुर प्रजामंडल की अध्यक्षता की थी, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य है। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो नवंबर 1948 को जयपुर के महाराजा राजस्थान में मिलने के लिए सहमत हो गए थे। राजधानी जयपुर और राज प्रमुख मानसिंह को बनाया गया, जबकि प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री का जो पद दिया गया था उस समय वो हीरालाल शास्त्री को दिया गया था, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है गाइस। अगला क्वेश्चन इधर से, हाँ यहाँ से स्टार्ट होगा आपका क्वेश्चन नंबर सत्रह जो कि आपके सामने है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, भारत सरकार ने पाँच जनवरी उन्नीस सौ उनपचास को सिरोही का प्रशासन सरकार को सौंपा था, तो यानी कौन सी सरकार को सौंपा था ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अपना सत्रह का, मध्य प्रदेश, बम्बई, गुजरात और राजस्थान। तो सत्रह का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, बम्बई सरकार को सौंप दिया था, ठीक है। और फिर पुनः एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को सिरोही का एकीकरण करके राजस्थान में मिला दिया। सिरोही ऐसी रियासत थी जिसका जो एक विलय हुआ था वो दो सोपानों में हुआ था। कितने सोपानों में हुआ था? दो सोपानों के अंदर हुआ था, ये भी आपको याद रखना। और सिरोही के जो कि एकीकरण में प्रमुख भूमिका जो थी वो गोकुलभाई भट्ट की थी। किसकी भी? गोकुलभाई भट्ट, जिसे राजस्थान के गांधी के नाम से जाना जाता है। वागड़ के गांधी के रूप में किसे जाना जाता है? तो वागड़ के गांधी के रूप में जो जाना जाता है वो भोगीलाल पांड्या को जाना जाता है। किसे जाना जाता है? भोगीलाल पांड्या को। जब ये चिड़ावा के गांधी की मैं बात कर लूँ तो किसे जाना जाता है चिड़ावा के गांधी के नाम से? चिड़ावा के गांधी के नाम से जो जाना जाता है वो शोभालाल गुप्त को जाना जाता है। किसे जाना जाता है? शोभालाल गुप्त को चिड़ावा के गांधी के नाम से जाना जाता है। अगली बात कर लेते हैं अपन, तो सॉरी सॉरी मैंने गलत बता दिया आपको, चिड़ावा का गांधी जो है ना वो प्यारेलाल गुप्ता को माना जाता है। सॉरी बिल्कुल ये प्यारेलाल शोभालाल गुप्ता मैंने गलत बताया, ठीक है। चिड़ावा के जो गांधी अपने, चिड़ावा के जो गांधी है, चिड़ावा के गांधी किसे कहा जाता है, तो मैंने आपको बताया था ये प्यारेलाल गुप्ता को चिड़ावा का गांधी कहा जाता है। राजस्थान के गांधी गोकुल भाई भट्ट को कहा जाता है, किसे कहा जाता है, जबकि वागड़ का गांधी भोगीलाल पांड्या को कहा जाता है। इसके अलावा कुछ और बात कर ले अपन तो गांधी जी का पांचवा पुत्र जमनालाल बजाज को कहा जाता है। हल्दी घाटी का शेर की बात कर लो तो महाराणा प्रताप को कहा जाता है। जालोर का कश्मीर आपका रानीवाड़ा कहलाता है। घोड़े वाला बाबा की मैं बात कर लूँ तो कर्नल जेम्स टोड को घोड़े वाला बाबा के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने, ठीक है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या कहता है, स्वतंत्रता सेनानी और राजनीतिक नगेंद्र बाला किस शहर से संबंधित है। उन्नीस का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कोटा, बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, चंपाकली आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल चंपाकली, ये बिल्कुल गर्दन में पहना जाता है। कहाँ पहना जाता है? मटर माला गर्दन में पहनी जाती है, खुगाली गर्दन में पहनी जाती है, हसली गर, गर्दन में पहनी जाती है, ठीक है। तिमणिया आपका गले में पहना जाता है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आभूषण आपको याद रखने है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है, तो अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, बस्सी वन्यजीव अभयारण्य राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो बस्सी वन्यजीव अभ्यारण्य जो राजस्थान के चित्तौड़गढ़ में स्थित है। कहाँ स्थित है भाई? चित्तौड़गढ़ में स्थित है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन क्या, रामगढ़ विषधारी वन्यजीव अभ्यारण्य कौन से जिले में स्थित है? तो ये बिल्कुल बूंदी में स्थित है। और हाल ही में रामगढ़ विषधारी वन्यजीव अभ्यारण्य को राजस्थान का चौथा टाइगर रिजर्व घोषित कर दिया गया है। ये भी तथ्य आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन क्या, भारतीय वन नीति के अनुसार अरावली पहाड़ियों में कितने प्रतिशत वनाच्छित होने चाहिए? तो 23 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो बिल्कुल 65 परसेंट, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। इसके अंदर ये है कि भाई देखो तैंतीस, तैंतीस प्रतिशत जो है वो मैदान के अंदर होना चाहिए, जबकि 66, लगभग 66 प्रतिशत जो होना चाहिए वो पहाड़ी क्षेत्र में होना चाहिए। तो ये बिल्कुल 65 के बिल्कुल करीब है, 66 ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा केर व थोर का पसंदीदा प्राकृतिक निवास क्षेत्र है? तो चौबीस का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा, कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, रेतीले मैदान के अंदर होता है। क्या होता है भाई? रेतीले मैदान, ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित में से किस प्रकार की मृदाएं लिथोसोल्स भी कहलाती है? यानी कौन सी मृदाएं हैं जिन्हें लिथोसोल्स के नाम से भी जाना जाता है? तो 25 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी, पर्वतीय जो मृदाएं होती है उनमें लिथोसोल्स कण पाए जाते हैं, इसलिए इन्हें लिथोसोल्स मृदा के नाम से भी जाना जाता है। दोमट मृदाएं और कच्छारी मृदाएं पूर्वी मैदान में पाई जाती है। लाल मृदा, लाल लोमी मृदा की बात कर लो तो दक्षिणी राजस्थान में पाई जाती है। और मरुस्थलीय मृदा तो आप सभी को पता है कि मरुस्थल में पाई जाती है।
अगले क्वेश्चन की बात कर लें, निम्नलिखित में से कौन सा बी एस एच डब्ल्यू प्रकार की जलवायु को दर्शाता है? तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, देखो मैं बता देता हूँ आपको, कोपेन का वर्गीकरण बता देता हूँ। कोपेन ने जो वर्गीकरण किया था, आधार किसे माना? तो आधार जो माना वनस्पति को माना, ये आपको याद रखना, ठीक है। ये वाला आपका जो एरिया है, ये वाला जो एरिया पूरा, और फिर ये वाला अरावली के पास वाला जिला, फिर ये आपका थोड़ा हाड़ौती का पठार, ये सिरोही और दक्षिणी राजस्थान। तो देखो यहाँ जो जलवायु पाई जाती है वो B W S W, B W H W प्रकार की जलवायु पाई जाती है, जो कि बिल्कुल शुष्क रेतीले मैदान में पाई जाती है, ठीक है। जहाँ जैसलमेर हो गया, बीकानेर हो गया, हनुमानगढ़ हो गया, गंगानगर हो गया, हल्का सा बाड़मेर, हल्का सा जोधपुर इसमें शामिल है। इसके अलावा यहाँ जो जलवायु पाई जाती है आपकी बी एस एच डब्ल्यू पाई जाती है। कौन सी? बी एस एच डब्ल्यू प्रकार की जलवायु पाई जाती है, ठीक है। सारे जो रेगिस्तान, नागौर, पाली, सीकर, शेखावटी क्षेत्र हो गया, ठीक है, जालोर हो गया, सिरोही हो गया, तो या बी एस एच प्रकार की डब्ल्यू पाई जाती है। इसके अलावा मैं पास सी डब्ल्यू जी की बात कर लूँ तो पूर्वी मैदान के अंदर सी डब्ल्यू जी प्रकार की आपकी जलवायु पाई जाती है कोपेन के अनुसार, ठीक है। इसके अलावा सिरोही का माउंट आबू और डूंगरपुर, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़ का कुछ हिस्सा और झालावाड़ और कोटा के अंदर जो जलवायु पाई जाती है वो कौन सी पाई जाती है? तो ए डब्ल्यू प्रकार की जलवायु पाई जाती है। कौन सी? ए डब्ल्यू प्रकार की जलवायु पाई जाती है। तो नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन आपके सामने, जाखम, माही, एरू तीनों नदियां राजस्थान में निम्नलिखित में से किस जिले का निरूपण करती है, ये आपको बताना। जाखम, माही और एरू तीनों नदियां, तो इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा सत्ताईस का बिल्कुल प्रतापगढ़ की कौन सी नदी कौन से जिले का निरूपण करती है? तो प्रतापगढ़ जिले का निरूपण करती है, ठीक है। तीनों नदियों का जो संबंध है वो प्रतापगढ़ से है। बिल्कुल अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है, थार्नवेट वर्गीकरण के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा बांसवाड़ा और डूंगरपुर की जलवायु को दर्शाता है? तो इसका जो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा सी ए डब्ल्यू। कौन सा हो जाएगा? सी ए डब्ल्यू प्रकार की जलवायु हो जाएगी। तो मैं आपको बता देता हूँ, थार्नवेट का वर्गीकरण भी बता देता हूँ। थार्नवेट ने जो वर्गीकरण किया वाष्पीकरण और वर्षा के आधार पर किया। भाई किसके? वार्षिक वाष्पीकरण और वर्षा के आधार पर किया, ठीक है। तो देखो ये ऊपर वाला जो हिस्सा आ जाता है वो डी बी डब्ल्यू प्रकार की जलवायु पाई जाती है, और इस जैसलमेर और थोड़ा सा बीकानेर, थोड़ा सा जोधपुर, थोड़ा सा बाड़मेर जो आ जाता है वो ई ए डी एड प्रकार की जलवायु पाई जाती है, ठीक है। और फिर बच गई अपनी कौन सी? डव। डव जो पाई जाती है आपके बिल्कुल कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़, हाड़ हाड़ौती वाले इलाके के अंदर डव प्रकार की जलवायु पाई जाती है। बाकी सारे इलाके में सी ए डब्ल्यू पाई जाती है। आप सारे जितने भी जिले बच गए उसमें सी ए डब्ल्यू प्रकार की जलवायु पाई जाती है थार्नवेट के अनुसार। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है, राजस्थान की किस नदी को मसूरदी नदी भी कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल कालनी नदी, ठीक है। क्या? कालनी नदी, लेकिन ये गलत छपा हुआ, इसका जो सही नाम था काकनी नदी था। क्या नाम था? काकनी नदी। इसे काकनी नदी भी कहा जाता था, काकने नदी भी कहा जाता है, काकने नदी भी कहा जाता है, ठीक है। ये आपको याद रखना।
ये राजस्थान की अंतःप्रवाही नदियों में से सबसे छोटी नदी है, ठीक है। इस नदी का संबंध जैसलमेर से है। कहाँ से निकलती है? तो कोटड़ी की पहाड़ी जैसलमेर से निकलती है और अपना जल जो है भुज झील के अंदर ले जाती है, फिर समाप्त हो जाती है। तो ये अंतःप्रवाही नदी है मसूरदी नदी। इसे स्थानीय भाषा में मसूरदी नदी के नाम से जाना जाता है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है? राजस्थान में निम्नलिखित में से किस जिले में नदी नहीं है? तो ऑप्शन नंबर बी चूरू और बीकानेर में नदी नहीं है, ठीक है। चूरू में भी नहीं है और बीकानेर में भी नहीं है, तो इसमें बीकानेर तो ऑप्शन में आपके है नहीं, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा चूरू, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। छप्पन बेसिन निम्नलिखित में से राजस्थान के किस भौतिक प्रदेश का भाग है, ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number C, Banswara, Chittorgarh और प्रतापगढ़, बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा। छप्पन बेसिन का जो निर्माण करती है वो माही नदी करती है। माही नदी विश्व की एकमात्र ऐसी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है। किसको? कर्क रेखा को दो बार काटती है और इसका उद्गम स्थल मध्य प्रदेश में, फिर ये राजस्थान के डूंगरपुर बांसवाड़ा में बहती हुई गुजरात में प्रवेश कर जाती है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, बैराठ में कौन सा जिला शामिल नहीं है, ये आपको बताना। बैराठ में कौन सा जिला शामिल नहीं है? तो थर्टी टू का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी। देखो ऑप्शन नंबर सी जो है उस समय बैराठ में शामिल नहीं था। बैराठ का प्राचीन नाम क्या था भाई? विराटनगर, जो कि नवीनतम नाम है, प्राचीन नाम बैराठ था। उसमें जयपुर और कुछ हिस्सा अलवर और कुछ हिस्सा टोंक का शामिल था। तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा कि बैराठ सभ्यता का जो संबंध है वो बिल्कुल जयपुर से है। कहाँ से है भाई? बैराठ सभ्यता का जो संबंध है जयपुर से है। इसके अलावा मैं बात कर लूँ बैराठ सभ्यता के, तो बैराठ सभ्यता का जो उत्खनन किया था किसने किया था? बैराठ सभ्यता का उत्खनन किया था दयाराम साहनी ने उन्नीस सौ छत्तीस सैंतीस ईस्वी में, ठीक है। इसके अलावा कैलाशनाथ दीक्षित ने भी इसका, वो नीलरतन बनर्जी और कैलाशनाथ दीक्षित ने भी बैराठ सभ्यता का उत्खनन किया है। इसके अलावा बैराठ सभ्यता की मैं बात कर लूँ तो बैराठ सभ्यता जो मिली थी वो बाणगंगा नदी के किनारे मिली थी। कौन सी नदी के किनारे स्थित है? तो बाणगंगा नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। और यहाँ से आपको मौर्यकालीन अवशेष भी प्राप्त होते हैं, ब्राब्रू का शिलालेख भी प्राप्त हुआ। इसके अलावा मैं बात करूँ ब्राब्रू शिलालेख की सर्वप्रथम खोज कैप्टन बर्ट ने करी थी। किसने करी थी? इसके अलावा मैं अन्य बात कर लूँ तो यहाँ से देखो बौद्ध मंदिर भी मिले, बौद्ध मठ भी आपको प्राप्त होते हैं। इसके अलावा अन्य मैं बात कर लेता हूँ तो अन्य बात करने में कि यहाँ तीन डूंगरियाँ, बीजक की डूंगरी, भीमदेव की डूंगरी और महादेव जी की डूंगरी, यह उत्खनन किया गया था, ठीक है। इसके अलावा यूनानी शासक मिनांडर के यहाँ सिक्के भी मिले, कुल छत्तीस सिक्के यहाँ से प्राप्त हुए। कितने? छत्तीस सिक्के यहाँ से प्राप्त हुए हैं। ये तथ्य भी आपको याद रखना। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं गाइस। अगला क्वेश्चन क्या है? तो अगला क्वेश्चन आपके सामने, राजस्थान की डैश किलोमीटर सीमा पाकिस्तान से लगती है। तो देखो ये जो है अपना यहाँ से लेकर ये ये जो अपना पश्चिमी राजस्थान है, यह आपका गंगानगर हो गया, ठीक है, यह आपका बीकानेर हो गया, यह आपका जैसलमेर हो गया, यह आपका बाड़मेर हो गया, ठीक है। तो ये वाला जो पार्ट है, ये वाली जो लाइन है, ये जो रेखा है, ये कुल कितनी लंबी है, तो 1070 किलोमीटर जो राजस्थान की लंबाई है ये पाकिस्तान से टच होती है, ठीक है, ये आपको याद रखना। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट तथ्य। देखो सबसे पहले नीचे होता है आपका बाड़मेर, बाड़मेर के बाद आता है जैसलमेर, जैसलमेर के बाद बीकानेर, बीकानेर के बाद गंगानगर। कभी उत्तर से दक्षिण का क्रम पूछ ले या दक्षिण से उत्तर का क्रम पूछ ले तो आपको याद रखना है, ठीक है। सर्वाधिक जो टच होता है जैसलमेर टच होता है चार सौ चौंसठ, ठीक है, आपको याद रखना कितना, चार सौ चौंसठ किलोमीटर, ठीक है। उसके बाद बाड़मेर जो टच होता है आपका दो सौ अट्ठाईस किलोमीटर टच होता है, कितना, दो सौ अट्ठाईस किलोमीटर। बीकानेर की बात कर लूँ तो एक सौ अड़सठ किलोमीटर, जबकि गंगानगर की बात कर लूँ तो दो सौ दस किलोमीटर। सबसे कम जो सीमा बनाता बीकानेर बनाता है एक सौ अड़सठ किलोमीटर, और सर्वाधिक जो सीमा बनाता है वो जैसलमेर बनाता है चार सौ चौंसठ किलोमीटर। इसके अलावा मैं बात कर लूँ तो राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा जो है वो पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर है, ठीक है। और राजस्थान की तटीय सीमा कितनी है, तो राजस्थान की जो तटीय सीमा वो शून्य है, कि राजस्थान की कोई भी सीमा समुद्र से टच नहीं होती है। इसके अलावा मैं स्थलीय सीमा, अंतर्राष्ट्रीय सीमा को निकालकर स्थलीय सीमा की बात कर लो तो 4850 किलोमीटर स्थलीय सीमा है, जो कि अंतर्राज्यीय सीमा है, जो कि अन्य राज्यों से टच होती है। राजस्थान कितने राज्यों से टच होता है, तो राजस्थान जो टच होता है वो पाँच राज्यों से टच होता है। कौन कौन से है सर बता दीजिए, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे ऊपर आपका पंजाब हो जाएगा, या आपका हरियाणा हो जाएगा, या आपका यूपी आ जाएगा, या आपका एमपी आ जाएगा, और या आपका गुजरात आ जाएगा। तो पाँच राज्यों से राजस्थान की सीमा टच होती है। राजस्थान के क्षेत्रफल की मैं बात कर लूँ तो तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर है। कितना भी दो सौ उनचालीस वर्ग किलोमीटर है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है, राजस्थान का कौन सा जिला I W R M में चयनित नहीं था? तो चौंतीस का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा, देखते कौन सा नहीं था, पाली, सीकर, चूरू और जयपुर। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका चौंतीस का बिल्कुल कौन सा, बिल्कुल ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, जयपुर, जो कि I W R M में शामिल नहीं था। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की ओर बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, बूंदी तहसील के लिए कौन सी सिंचाई परियोजना निर्मित की गई है? तो 35 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा, ऑप्शन नंबर डी, गुड़ा परियोजना का संबंध, जो कि बूंदी में सिंचाई के लिए निर्मित की गई। बिसलपुर आपकी कहाँ पड़ती है, टोंक में पड़ती है। जवई आपकी कहाँ पड़ती है, पाली के अंदर पड़ती है। जाखम आपकी कहाँ पड़ती है, तो प्रतापगढ़ में पड़ती है, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। चूलिया जलप्रपात के नीचे की ओर राजस्थान का कौन सा बांध बना हुआ है? तो 36 का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा कौन सा बांध बना हुआ, तो बिल्कुल वो ऑप्शन नंबर सी नहीं, चूलिया जलप्रपात के नीचे की ओर राजस्थान का कौन सा बांध बना हुआ है ये आपको बताना है। तो 36 का अपना जो राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल राणा प्रताप सागर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। राणा प्रताप सागर जो कि राजस्थान का भराव की दृष्टि से सबसे बड़ा बांध है। और राजस्थान के सबसे ऊंचे बांध की मैं बात कर लेता हूँ, तो सबसे ऊंचे बांध की मैं बात करता हूँ, सबसे ऊंचा बांध जो है कौन सा? जाखम बांध है भाई। सबसे ऊंचा बांध जाखम बांध हो गया। सबसे लंबे बांध की मैं बात कर रहा तो माही बजाज सागर है। कौन सा? माही बजाज सागर। और मिट्टी से निर्मित बांध कौन सा है? तो पाचना बांध है। और कंक्रीट से निर्मित बांध कौन सा है? तो बिसलपुर बांध जो कि कंक्रीट से निर्मित है। इसके अलावा मैं अगले क्वेश्चन की बात कर लेता हूँ गाइस। तो अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ये रहा कांकरेज। कांकरेज देश की एक नस्ल है। तो 37 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कांकरेज एक गाय की नस्ल है। किसकी नस्ल है? गाय की नस्ल है। ये आपको याद रखना, ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा राजस्थान में कौन सा कृषि जलवायु प्रदेश सबसे बड़ा है ये आपको बताना है। तो सबसे बड़ा जो है इसमें ऑप्शन नंबर फर्स्ट सी हो जाएगा। कौन सा भाई? फर्स्ट सी, जो कि दिया हुआ नहीं था, इस क्वेश्चन को फिर डिलीट कर दिया था बाद में, ठीक है। सबसे बड़ा जो है वो फर्स्ट सी है, जबकि सबसे छोटे की बात कर लूँ तो फोर्थ बी है। कौन सा हो जाएगा? फोर्थ बी। और राजस्थान को कुल कितने कृषि जलवायु में बांटा गया? तो 10 कृषि जलवायु प्रदेशों में बांटा गया है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं अपन, कौन सा पीएच प्रास क्षारीय मृदा का सूचक है? तो 39 का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा 8 से ऊपर, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी 8 से ऊपर जो भी है वो क्षारक मृदा का सूचक है। और 7 पे उदासीन और 7 के नीचे अगर होता तो वो अम्लीय मृदा का सूचक होता है, ठीक है। नेक्स्ट आज के आखिरी क्वेश्चन की बात कर लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी तारीख को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है? तो 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। और योगा दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 जून को विश्व योगा दिवस मनाया जाता है। 21 जून को विश्व योगा दिवस मनाया जाता है। और योगा दिवस की जो शुरुआत हुई थी वो कब से हुई थी? तो योगा दिवस की जो शुरुआत हुई थी वो 2015 से हुई थी। कब से हुई थी? वो 2015 से हुई थी। तो आज की क्लास को बस ये समाप्त करते हैं, अगली क्लास में आपसे फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद साथियों।